व्यक्ति का मन जितना शांत और प्रसन्न होगा, मतलब हम जितने खुश होंगे और जितने शांत होंगे, जितने स्थिर मति होंगे, अंदर से दिमाग स्थिर रहे, डावाडोल ना रहे, शांत हो, स्थिर हो और प्रसन्न रहें, खुश रहने की आदत बनाएँ, तो इसका परिणाम क्या होता है जीवन में? जो आप परम सुख की प्राप्ति कहते हो, इसकी शुरुआत यहां से होती है। क्योंकि उन्होंने आगे कहा कि छह चीजें व्यक्ति को उसके बाद में जीवन में मिलती हैं। पहली चीज आती है कि जिसको शांत रहना, मन को तनाव से रहित करना, स्ट्रेस फ्री अपने को कर ले व्यक्ति, तनाव से मुक्त कर ले। और तनाव भी दो तरह का, इमोशनल भी और मेंटल भी, भावनात्मक तनाव भी और जो दिमागी तनाव होता वो भी, दोनों से मुक्त हो व्यक्ति, तो उसके जीवन में पहली चीज आती है कि वो अच्छी हेल्थ में जीता है, उसका इम्यून सिस्टम बड़ा स्ट्रांग रहेगा और बीमारियां जो घुन की तरह व्यक्ति को खाती हैं, जो व्यक्ति के अंदर दीमक की तरह से बीमारियां लग जाती हैं, उससे मुक्ति मिलेगी। तो क्या समझ में आया कि ये सौदा घाटे का नहीं है भाई। आप कोई और विधि सीखो ना सीखो, जीवन को शांत करना और खुश रहना, खुश रहने का नजरिया प्रकृति ने आपको ये चीज दी है। बच्चा गिर जाए, चोट खा जाए, चलते चलते गिरे फिर उठ जाएगा, थोड़ी देर रो भी लेगा तो उसके बाद में उसको भूल करके वो खुश हो जाएगा और फिर उसी तरह हंसने लग जाएगा, खेलने लग जाएगा, उसी तरह एक्टिव हो जाएगा। बड़ों की आदत है कि जीवन में कोई भी पीड़ा आई, बस उसके बाद उसे दिमाग में ऐसा बैठा लेते हैं, बस मेरा तो नसीब ठीक नहीं है, मेरे साथ ही बार बार ऐसा होता है, मेरा कोई ध्यान रखने वाला नहीं है। क्योंकि हर पल हम दूसरों के सहारे जीने की चेष्टा में लगे रहते हैं। तो ये बात ध्यान रख लेना कि जीवन की सच्ची खुशी तब आती है जब व्यक्ति अपने आप को शांत रखे और खुश रहने का नजरिया अपनाए, जो बच्चों के अंदर होता है। बच्चे खुश रहना ही जानते, दुखी रहना नहीं जानते। हाँ, जिन लोगों को, जिन बच्चों को आप ये ट्रेंड कर देते हैं कि वो ध्यान बटाने के लिए, अपनी तरफ ध्यान खींचने के लिए उन्हें रोना पड़े, चीखना पड़े, चिल्लाना पड़े, जिद करना पड़े, जमीन पर लेटना पड़े, तो ऐसे जो जिद्दी बच्चे हो जाते हैं तो उनको ये पता है कि ये लोग ध्यान नहीं दे रहे, मेरी मनचाही चीज पूरी नहीं कर रहे हैं, तो फिर वो झगड़ा करेगा, वो चीखेगा, वो चिल्लाएगा, वो कुछ भी करेगा। लेकिन ये बात ध्यान रख लीजिए कि इतना करने के बाद भी उसकी मनचाही चीज मिल जाए तो फिर वो अपना खुश होकर के खेलना शुरू कर देगा। बड़े होकर के हम लोग किसी से कुछ भी लेने के लिए चीखें, चिल्लाएं, कुछ भी करें, लेकिन मनचाही चीज मिल भी जाए तो भी हम खुश नहीं रहते। हमारा ध्यान एक चीज लेने के बाद दूसरी पर लग जाएगा। और सारी चीजें लेते किस लिए कि हम खुश रहें? हर चीज हम पाना किस लिए चाहते हैं कि हम खुश रहें। हम किस लिए सारी चीजों का संग्रह कर रहे हैं कि हम शांति जीवन में तृप्ति आ जाए और हमें खुशी मिल जाए। लेकिन एक के बाद दूसरी सीढ़ी पर पांव रखेंगे, लेकिन जिस चीज के लिए वस्तुएं मांग रहे थे, जिस चीज के लिए इतना एफर्ट कर रहे थे खुशी के लिए, उसे तो मनाना भूल जाते हैं हम लोग, उस पर तो ध्यान ही नहीं जाता। आनंदित होना भूल जाएंगे, बाकी सब याद रहेगा। शांत होना भूल जाएंगे, बाकी सब याद। तो इसलिए उन्होंने एक बात बड़ी अद्भुत कही। उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये, ये फूल खिलते हैं अनेक तरह के, छह तरह के फूल जिंदगी में खिलेंगे उन लोगों के लिए। एंड्रयू कार्नेगी ने कहा कि मैं, ये वो व्यक्ति है जिसने जीवन में बहुत कमाया और कमा करके लोगों की जिंदगी में खुशी देने के लिए अखबार में विज्ञापन देता था कि मैं कुछ सहयोग सहायता करना चाहता हूं उन लोगों के लिए जिनकी की जानी चाहिए, तो मुझे कोई तरीका बताए किन की सेवा हो, किन के लिए दिया जाए, किस तरह दिया जाए, कहाँ इन्वेस्ट करके मैं ज़्यादा लोगों का फायदा पहुंचा सकता हूं। जो लोग उसको सलाह देते थे और जिसका की सलाह सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती थी, उसको फिर वो पारितोषिक देता था कि मेरे पैसे का सही ढंग से सही जगह पर ज़्यादा अच्छा उपयोग हो। पहली बात उसने कही कि पहला फूल तो ये खिलेगा कि आप प्रसन्न और शांत रहने के कारण स्वस्थ रहने शुरू होंगे, सेहत मिलेगी। ये पहला ऐसा महत्वपूर्ण लाभ है जिसको आप कह सकते हैं कि साधारण चीज नहीं है। दूसरा उन्होंने कहा ये पीस ऑफ माइंड आपका बैलेंस बनाता है, विचलित नहीं होने देगा। और साथ में ये भी कहा कि आप प्रेम से भर जाओगे, आपके रिश्ते बड़े अद्भुत हो जाएंगे, क्योंकि शांत व्यक्ति बहुत प्रेम वाला व्यक्ति होता है, बातचीत करने में भी मीठा होगा, व्यवहार में भी मीठा होगा। अशांत आदमी तो एक मिनट के लिए अगर शांत भी होकर बात करेगा, तीसरी बार पूछते ही वो फट पड़ेगा एकदम।
एक बात जरा जोर देकर आपने कही तो एक बार तो उत्तर वो शांति से देगा, अगर उसी बात को आपने तीसरी बार दोहरा दिया तो फट पड़ेगा, ज्वालामुखी निकलता आदमी के अंदर से। तो उन्होंने कहा कि एक तो संतुलन सधेगा, प्रसन्नता जागेगी और व्यक्ति के हृदय में प्रेम की उपज होगी, रिश्तों में प्रेम भर जाएगा, उसके उसका व्यवहार ही प्रेमपूर्ण हो जाएगा। और ऐसे जो लोग होते हैं, जो प्रेमपूर्ण लोग होते हैं, उनको आप देखेंगे कि बोलना, व्यवहार करना, दूसरों के साथ बर्ताव बड़ा मीठा होता है, कड़वा नहीं होता। वातावरण ही मिठास से भरपूर कर लेंगे। फिर उन्होंने एक बात और कही कि एक अगली चीज शुरू होती है, व्यक्ति भय रहित जीवन जीता है। डरों में, आशंकाओं में जो जिंदगी चलती है तो वो उन्हीं की चलती है जो ज़्यादा अशांत रहते हैं। कि एक पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, मतलब व्यक्ति का जो दृष्टिकोण है बड़ा सकारात्मक हो जाता है, देखने का नजरिया बड़ा अच्छा हो जाता है। ये बात ध्यान रख लीजिए कि दृष्टिकोण एक बड़ा महत्वपूर्ण चीज़ है हमारे जीवन की।